Hello friend, let discuss about Shukrayaan. देखो Shukrayaan क्या है? Shukrayaan is a proposed orbiter to Venus by Indian Space Research Organisation to study the surface and atmosphere of the Venus. देखो सूर्य से दूरी के बढ़ते क्रम में जो ग्रह हैं, जैसे यहाँ सन है, सन के बाद मरकरी है, मरकरी के बाद Venus है, Venus के बाद Earth है और Earth के बाद है आपका Mars. तो जो Venus है, शुक्र, शुक्र ग्रह की सरफेस और वहाँ के वातावरण का अध्ययन करने के लिए ये एक प्रपोज्ड Orbiter है, जिसे भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन ISRO के द्वारा 2024 या 2026 में लॉन्च किया जाएगा। Shukrayaan यहाँ की सतह का अध्ययन करेगा। अच्छा, यह पहली बार नहीं है कि इंडिया ऐसा किया है, इससे पहले भी भारत चंद्रयान और मंगलयान भेज चुका है। अभी गगनयान भी प्रपोज्ड है। जो मंगलयान था, जिसे एम ओ एम बोलते हैं, Mars orbiter mission, Mars orbiter mission को 5 नवंबर 2013 को प्रक्षेपित किया गया था तथा वह 24 सितंबर 2014 को मंगल ग्रह की कक्षा में प्रवेश कर गया था। अभी हम Shukrayaan के बारे में डिस्कस करते हैं। देखो Shukrayaan के लिए इसको न्यूज में इसलिए है क्योंकि ISRO है shortlisted several proposals for its proposed Venus orbiter mission Shukrayaan. अच्छा, ये जो प्रपोजल हैं ये शॉर्टलिस्ट किए गए हैं आपके रसिया, फ्रांस, स्वीडन, जर्मनी से, और एक स्वीडिश, स्वीडन की एक वो है Swedish Institute of Space Physics, ये इंगेज्ड है ISRO के साथ Shukrayaan मिशन के लिए। अगर हम ISRO की बात करें, ISRO जो है इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन, ये एक नेशनल स्पेस एजेंसी है इंडिया की, जिसका हेडक्वार्टर बेंगलोर में है, बेंगलोर में है। ये डिपार्टमेंट ऑफ स्पेस के अंडर काम करती है, which is directly overseen by the prime minister of India, और इस समय प्राइम मिनिस्टर हैं श्री नरेंद्र मोदी जी। तो अभी चलते हैं, और ISRO की जो स्थापना है वो 15 अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर ईस्वी को हुई थी। अभी चलते हैं नेक्स्ट। अच्छा, नेक्स्ट और हम देखें, ये आपका सन रहा, ये आपका Venus रहा। Venus सूर्य के चारों ओर एक चक्कर 224.7 दिन में पूरा करता है। Venus orbits the sun every 224.7 days, और ये अपना रोटेशन जो अपने अक्ष के प्रति 243 दिन में करता है। अच्छा, इसको 2000 जब ये यहाँ होगा, मतलब ये Earth है, Earth के नज़दीक होगा तब या तो 2024 में प्लान करेंगे या हम 2026 में प्लान करेंगे जब ये यहाँ होगा। Shukrayaan क्या है? Shukrayaan जो है is to study the planet Venus and will be launched either in 2024 और 2026 ड्यूरिंग ऑप्टिमल लॉन्च विंडो, मतलब when Venus is closest to the earth which comes around every 19 month. अच्छा, अब देखो इसको जब ये लॉन्च किया जाएगा Shukrayaan को, वो रॉकेट होगा G S L V mark second की मदद से किया जाएगा, और इसका जो मिशन ड्यूरेशन वो 4 साल होगा, और लॉन्च साइट ये एस डी एस सी सार होगी, S D S C Satish Dhawan space centre Sriharikota से इसको लॉन्च किया जाएगा, आंध्र प्रदेश से।
अभी चलते हैं नेक्स्ट। अच्छा, इसके ऑब्जेक्टिव क्या हैं? देखो, scientific objective of the mission are to investigation of the surface processes, study solar wind interaction with Venusian and ionosphere and study structure and dynamics of the planet's atmosphere. जो शुक्र है वो सबसे गर्म ग्रह है, यहाँ अराउंड 96% कार्बन डाइऑक्साइड है, 3.5% नाइट्रोजन है, तो इसको स्टडी करने के लिए लॉन्च किया जा रहा है। अच्छा, और इसी को क्यों स्टडी किया जा रहा है? क्योंकि ये अर्थ के सबसे नज़दीक है भाई, अर्थ के नज़दीक शुक्र है और दूसरी साइड में मंगल ग्रह है। इसको स्टडी करने का कारण क्या है? Its proximity to the earth has made Venus a prime target for early interplanetary exploration. It was the first planet beyond Earth visited by spacecraft. पहले स्पेसक्राफ्ट गया था इस पर वेनेरा वन 1961 में, जो सक्सेसफुल नहीं रहा था। फिर उस, फिर उसके बाद जो फर्स्ट सक्सेसफुली जो लैंड हुआ है वो है वेनेरा 7, जो 1970 में हुआ था। अच्छा, एक मेरिनर सेकंड भी था जो सक्सेसफुल हुआ था, लेकिन वो फ्लाई बाई था 1962 में। अच्छा, अच्छा Venus के बारे में और है, Venus is a terrestrial planet. क्या है कि जो सन है, सन के जो पहले चार हैं जैसे बुध, शुक्र, पृथ्वी, मंगल, इनको टेरेस्ट्रियल प्लेनेट बोलते हैं। उसके बाद फिर एस्टेरॉयड बेल्ट है, उसके बाद आपका जुपिटर, सैटर्न, यूरेनस और नेपच्यून, यूरेन, इनको जो बाहर के चार हैं इनको जोवियन प्लेनेट बोलते हैं। अच्छा, तो ये टेरेस्ट्रियल प्लेनेट है और इट समटाइम्स कॉल इसे अर्थ का सिस्टर प्लेनेट भी बोलते हैं। क्यों? क्योंकि ये इसका समान तरीके का साइज है, mass, proximity to the sun, bulk composition, ये सब पृथ्वी जैसा है, इसलिए टे-, इसको अर्थ का सिस्टर बोलते हैं। इसको मॉर्निंग स्टार भी बोलते हैं और इवनिंग स्टार भी बोलते हैं। अच्छा, it has the densest atmosphere of the four terrestrial planets consisting of the more than 96% of the carbon dioxide. इसमें 96% से भी ज़्यादा कार्बन डाइऑक्साइड, उसके बाद वो है नाइट्रोजन। अच्छा, even though Mercury is closer to the sun, Venus has the hottest surface of any planet in the solar system. क्योंकि जो मरकरी है उस पर एक वातावरण नहीं है, इसीलिए वहाँ गर्मी ज़्यादा रुक नहीं पाती, इसीलिए वो हॉटेस्ट नहीं है, हॉटेस्ट है शुक्र। अच्छा, Venus को हम Venus is also known as morning star and evening star भी बोलते हैं। चलिए नेक्स्ट, नेक्स्ट है कि Venus is the brightest planet in the solar system. ये सबसे चमकीला ग्रह है। It rotates from east to west unlike the earth from west to east. जो अर्थ है, अर्थ और अर्थ जो है आपका पश्चिम से पूर्व घूमती है, जबकि जो Venus है वो पूर्व से पश्चिम घूमता है, पूर्व से पश्चिम घूमता है। और एक Venus है और एक यूरेनस है, ये है। और Venus का, Venus has no natural satellite. जो मरकरी और Venus है इनके कोई अपना प्राकृतिक उपग्रह नहीं है। अर्थ का केवल एक ही प्राकृतिक उपग्रह है, वो है चंद्रमा। ये अर्थ जो टिल्टेड है और ये Venus का अपना रोटेशन है। पृथ्वी अपने अक्ष पर एक घूर्णन करने में 24 घंटे लेती है और सूर्य के चारों ओर घूमने में 265 दिन लेती है। और Venus सूर्य के चारों ओर घूमने में 224.7 डेज लेता है, अराउंड 225 डेज। अच्छा, सूर्य से दूरी के बढ़ते क्रम में देखें, ये आपका सन हो गया, सन के पास पहले मरकरी, Venus, Earth, Mars, फिर इसके बाद यहाँ आ जाती है एस्टेरॉयड बेल्ट। एस्टेरॉयड बेल्ट में ये हो जाएँगे इनर प्लेनेट और ये बाहर के ये जाएँगे हो जाएँगे जोवियन प्लेनेट या आउटर प्लेनेट। अच्छा, जो सूर्य के सबसे करीब ग्रह है वो बुध है, लेकिन सौरमंडल मौजूद सबसे गर्म ग्रह नहीं है, क्योंकि जो सबसे गर्म ग्रह है वो है शुक्र। शुक्र का जो तापमान है लगभग 867 डिग्री फ़ारेनहाइट होता है और पृथ्वी का जो औसत तापमान लगभग 15 डिग्री सेल्सियस है। शुक्र ग्रह पर बादल जो सल्फ्यूरिक एसिड से बने होते हैं और इसी वजह से यहाँ अम्लीय वर्षा गर्म सतह पर गिरती रहती है, यहाँ जो अम्लीय वर्षा होती है। अभी चलते हैं नेक्स्ट। नेक्स्ट देखो, it is believed that both Earth and Venus share a common origin. इनका कॉमन ओरिजिन है, Venus has a central core, a rocky mantle and a solid crust similar to the earth structure. देखो जैसे अर्थ की स्ट्रक्चर की बात करेंगे तो सबसे ऊपर आपका क्रस्ट, क्रस्ट के बाद मेंटल, मेंटल के बाद कोर। कोर में भी आपका आउटर कोर और इनर कोर। जो आउटर कोर है वो लिक्विड है और कोर नीफे की बनी हुई है, निकिल और फेरस की बनी हुई है और डेंसिटी बहुत ज़्यादा है। कोर आपका सियाल, सिलिकॉन और एल्यूमिनियम का बना हुआ है और इसी सेम टाइप का स्ट्रक्चर आपका शुक्र का भी है। इसीलिए तो इसको पृथ्वी की जुड़वा बहन, मॉर्निंग स्टार, इवनिंग स्टार बोलते हैं। और इसी का अध्ययन करने के लिए Shukrayaan को ISRO के द्वारा लॉन्च किया जा रहा है। So this was for the day. Thanks, thanks for watching, thank you.